Welcome to YouTube channel YRS Class में एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मनोहर प्रश्नावली वन ए में प्रश्न नंबर नौ इसके पहले के वीडियो में मैंने आप लोगों को अच्छे तरीके से पढ़ा दिया था। अगर वो वीडियो नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, प्लीज़ वहां जाकर आप इस वीडियो को अच्छे तरीके से देख सकते हैं। आइए दोस्तों, प्रश्नावली वन ए का प्रश्न नंबर दस अच्छे तरीके से हम पढ़ते हैं। और फ्रेंड, प्रश्न नंबर दस आपके सामने कह रहा है, यूक्लिड विभाजन परिमेयिका का प्रयोग करके दिखाइए कि या दर्शाइए कि या व्याख्या कीजिए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का घन, जैसा कि दोस्तों इसके पहले के वीडियो में उसमें वर्ग करने की बात कह रहा था, इसमें दोस्तों कह क्या रहा है, घन करने की बात कह रहा है। घन nine m nine m plus one या नाइन एम प्लस एट के रूप का होता है। अब दोस्तों इस पूरे प्रश्न में धनात्मक पूर्णांक दिया नहीं है ना, यहां से हम तो क्या मानते हैं दोस्तों, माना माना धनात्मक पूर्णांक, माना धनात्मक पूर्णांक दोस्तों क्या मानेंगे, ए मानेंगे। माना धनात्मक पूर्णांक ए है, क्या है दोस्तों, ए है। अब दोस्तों यहां से लिखेंगे अतः, क्या दोस्तों लिखेंगे, अतः ए बराबर दोस्तों, जैसा कि दोस्तों आपको पता है जो आपका नौ है दोस्तों नौ का वर्गमूल तीन होता है, तो जहां पर यम है तो वहां पर हम दोस्तों क्यू मान लेते हैं। दोस्तों यहां से होगा ए बराबर three Q, three Q plus one या three Q plus eight, three Q plus eight. तो दोस्तों जहां पर एट है और दोस्तों एट का जो घनमूल होता है वह आपका दो होता है। दोस्तों यहाँ से एट के जगह पे हम दो लिख सकते हैं, क्योंकि जब दो का हम घन करेंगे तो आपको किनारे आठ मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ से लिखेंगे जहां, जहां बी बराबर दोस्तों कितना है, तीन है, क्या है दोस्तों, तीन है। अब दोस्तों यहाँ से लिखेंगे इसलिए, इसलिए दोस्तों होगा ए बराबर थ्री क्यू ना। अब फ्रेंड करना क्या है, इसका हमें घन करना है, तो दोस्तों यहां से लिखेंगे दोनों पक्षों का घन करने पर, तो यहां से लिखेंगे दोनों पक्षों का, दोनों पक्षों का घन करने पर। दोस्तों घन का मतलब होता है किसी भी संख्या को तीन बार आपस में गुणा करने से जो नई संख्या प्राप्त होती है वह दी गई संख्या का दोस्तों घन कहलाता है। अब दोस्तों ये होगा ए का घन ए क्यूब बराबर थ्री क्यू का घन दोस्तों थ्री क्यू क्यू क्यूब हो जाएगा। अब दोस्तों ए का क्यूब ए क्यूब होता है और दोस्तों तीन का घन अर्थात जब तीन को हम तीन बार गुणा करते हैं, तीन त्रिक का नौ, नौ त्रिक सत्ताईस और दोस्तों क्यू का घन क्यू स्क्वायर क्यू क्यूब होता है। अब दोस्तों आपको समझना क्या है, दोस्तों यहाँ से पहले के का गुणांक क्या है, नौ है ना। अब दोस्तों सत्ताईस में हम नौ कॉमन ले लेंगे तो दोस्तों ए क्यूब बराबर होगा नाइन कॉमन कर लेंगे। दोस्तों नौ के पहाड़े में सत्ताईस तीन बार पे आएगा तो होगा यहाँ से थ्री क्यू क्यूब हो जाएगा दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ से लिखेंगे जहां, जहाँ यम बराबर थ्री क्यू क्यूब। अब दोस्तों इसे हम क्या मानते हैं, समीकरण नंबर एक मान लेंगे। अब दोस्तों फिर दूसरा क्या है, ए बराबर, तो दोस्तों यहाँ से लिखेंगे एंड ए बराबर दोस्तों क्या है, थ्री क्यू प्लस वन है ना, तो यहाँ से होगा थ्री क्यू प्लस वन। अब दोस्तों इसका भी हमें घन करना है, तो यहाँ से लिखेंगे घन करने पर, और दोस्तों किसका घन, दोनों पक्षों। अब दोस्तों करना क्या है, ए बराबर थ्री क्यू प्लस वन को हमें घन करना है। दोस्तों यहाँ से लिखेंगे इसलिए ए क्यूब बराबर थ्री क्यू प्लस वन, दोस्तों पूरे का घात तीन हो गया। अब दोस्तों इसका सूत्र होता है ए प्लस बी का whole cube, A cube plus B cube plus three A B bracket में ए प्लस बी। दोस्तों यहाँ से इसमें ए का मान थ्री क्यू है, बी का मान एक है, तो होगा यहाँ से ए क्यूब बराबर थ्री क्यू का होल क्यूब प्लस दोस्तों बी का मतलब एक का क्यूब। अब दोस्तों थ्री ए बी तीन गुणे ए का मान दोस्तों थ्री क्यू गुणे बी का मान दोस्तों एक है, और दोस्तों ब्रैकेट में ए प्लस बी का मतलब थ्री क्यू प्लस दोस्तों वन हो गया। अब दोस्तों करते क्या है, यहाँ से हम इसका घन कर देते हैं, तो ए क्यूब बराबर दोस्तों तीन का घन सत्ताईस होता है, क्यू का घन क्यू क्यूब होता है प्लस वन का घन वन होगा, तीन त्रिक का नौ, नौ क्यू एक नौ दोस्तों नाइन क्यू, और दोस्तों थ्री क्यू प्लस वन को ऐसे लिख देंगे। अब दोस्तों करते क्या है, इस ब्रैकेट के पहले जो आपका नाइन क्यू है इसका भी अंदर गुणा कर देते हैं, तो होगा यहाँ से ए क्यूब बराबर सत्ताईस क्यू क्यूब प्लस एक प्लस नौ तरीक दोस्तों सत्ताईस क्यू गुणे क्यू क्यू स्क्वायर हुआ प्लस नौ क्यू इकन्नम दोस्तों नौ क्यू हो गया। अब दोस्तों हमें सिद्ध करने में किनारे क्या बचाना है, एक बचाना है ना। अब यहाँ से करते क्या है, किनारे हम एकदम एक बचाते हैं। दोस्तों यहाँ से होगा ए क्यूब बराबर, दोस्तों यहाँ से किनारे एक कर लिए, और दोस्तों इसमें हमें नौ बाहर भी करना है, तो सत्ताईस क्यू क्यूब प्लस सत्ताईस क्यू स्क्वायर प्लस नौ क्यू में हमें नौ बाहर करना है, यानी नौ कॉमन करना है। अगर दोस्तों सत्ताईस में हम नौ कॉमन कर लेंगे तो दोस्तों नौ के पहाड़ में सत्ताईस तीन बार पे आता है, थ्री क्यू क्यूब प्लस दोस्तों सत्ताईस में भी यहाँ पर थ्री क्यू स्क्वायर होगा, और दोस्तों नौ कॉमन कर लिया तो दोस्तों यहाँ से बचेगा केवल क्यू ही बचेगा। अब दोस्तों यहाँ से लिखेंगे क्या, एक, इसलिए ए क्यूब बराबर नाइन। अब दोस्तों इस पूरे मान को हम क्या मान लेंगे यहाँ से, जहां three Q cube plus three Q square plus Q बराबर दोस्तों हम यहाँ से यम मान लेते हैं ना। तो दोस्तों का नाइन यम प्लस दोस्तों वन, दोस्तों इसे क्या मान, समीकरण नंबर दो मान लेते हैं। अब दोस्तों तीसरा यहाँ से लिखेंगे एंड, एंड ली दोस्तों लिखेंगे, और यहाँ पर कैसा है, ए बराबर दोस्तों है थ्री क्यू प्लस दोस्तों टू है। तो दोस्तों यहाँ पर भी हमें घन करना है, तो डायरेक्ट हम घन कर दे रहे हैं ए क्यूब बराबर थ्री क्यू का होल क्यूब। अब दोस्तों ए का घन ए क्यूब बराबर थ्री क्यू का घन प्लस दो का घन प्लस थ्री ए बी अर्थात थ्री क्यू गुणे दो, और दोस्तों ब्रैकेट में क्या होगा, ए प्लस बी का मतलब थ्री क्यू प्लस दोस्तों दो हो गया। अब दोस्तों करना क्या है, यहाँ से हम तिरछ, यहाँ से हम करते क्या है, इसका घन कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ से सत्ताईस क्यू क्यूब होगा प्लस दोस्तों दो का घन आठ होता है, और दोस्तों तीन त्रिक का नौ, नौ दूनी अठारह, अठारह त्रिक दोस्तों चौवन होगा प्लस चौवन, और दोस्तों क्यू गुणे क्यू क्यू स्क्वायर हो गया। और दोस्तों यहाँ से प्लस इसको उतारेंगे, तीन त्रिक का नौ, नौ दूनी अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, और दोस्तों क्यू को ऐसे लिख देंगे हम। अब दोस्तों करते क्या है, यहाँ से ए क्यूब बराबर दोस्तों एकदम किनारे आपको बचाना क्या है, यहाँ से आठ बचाना है। तो इस पूरे घन वाले मान में जो आठ आपका आया है इसको दोस्तों एकदम किनारे करेंगे और इसमें से हम नौ कॉमन कर लेंगे। और दोस्तों यहाँ से सत्ताईस नौ पहाड़े में सत्ताईस दोस्तों तीन बार पे आएगा, यानी थ्री क्यू इस क्यूब प्लस नौ छंग चौवन सिक्स क्यू स्क्वायर प्लस और दोस्तों छत्तीस नौ पहाड़े में छत्तीस चार बार पे आता है तो फोर क्यू हो गया। अब दोस्तों यहाँ से लिखेंगे जहां जहां three Q cube plus six Q square plus four Q is equal to दोस्तों हम क्या मानेंगे, यम मान लेंगे। तो होगा यहाँ से ए क्यूब बराबर नाइन यम प्लस दोस्तों आठ हो गया। ये दोस्तों क्या समीकरण नंबर तीन है ना। अब दोस्तों यहाँ से लिखेंगे अतः, अतः समीकरण एक दो व तीन से स्पष्ट है कि किसी धनात्मक, किसी धनात्मक, किसी धनात्मक, किसी धनात्मक पूर्णांक, किसी धनात्मक पूर्णांक, किसी पूर्णांक के लिए, किसी, किसी पूर्णांक के लिए, किसी पूर्णांक के लिए, किसी पूर्णांक के लिए nine m, nine m plus one या दोस्तों नाइन एम प्लस एट के रूप का, रूप का।